मानने प्रदार्मंत्री जी नमस्ते आपने क्या अनुभव किया जब सोलार सिस्टेम के तरब आपताम करना शुरू किया तो हमने जैसे ही वियार में देखा हमें ऐसे लगा कि पूरा सोलार सिस्टेम हमारे आखों के सामने है हमने सैटन के रिंग्स देखे और मंगल घ्रह पर तो हम उतर ही गई बड़ा अच्छा अनुभव रहा है और जैसे हम पीछे तके तो सूर्य बिल्कुल हमारे सामने था यह सब कुछ बिल्कुल रियल लग रहा था इसके बाद हमने पैरमिर देखा हमें बिल्कुल बिया नुभव नहीं था कि पैरमिर कैसा दिखता है हमें किताबों में पढ़ा था पर जैसे हमें वियार के थूरू से देखा तो हमें पता चला वो कितना बड़ा है अच्छा आपको यह लग रहा है कि अब जितना आपने सिखा है कभी जिन बच्चों ने इसे देखा नहीं है और आपको बताय जाए कि आज आपको बाकी जो student है तुम्हारे colleagues हैं वे इस बात को समझने के भई यह की इसको इतना सारा आता है इतना सारा सीख लिया है ऐसा आप उनको विश्वात दिला सकती हो हाँ सर और क्या इसका उपयोग हो सकता है तुम्हें क्या विचानाता है यह सब देखने के बाद करने के बाद तुम हमें नहीं नहीं चीज़े सीखने का मन है जैसे कि डाइनोसोर आदी मानों पहले कैसे रहते थे और साथ अजूबे भी देखने हमें इसमें तो अब क्या करोगे टेकनोलोजी में ही रुके रहोगे कि कभी खेल कुद भी करोगे ने आगे भी बढ़ेंगे वरना क्या होता है ये टेकनोलोजी एक ऐसा नशाह है मैं इन लोगों के विरुद्बन नहीं बोल रहा हूं वरना खेल कुछ छूट जाएगा ममी पापा से बात्की छूट जाएगी दोस्तों से बात्की छूट जाएगी नहीं सर ऐसा तो नहीं होगा ना क्योंकि इसमें इतनी दुनिया जैसे रील देखते हैं आप लोग फिर उसमें से बारी देखते हैं और मा को लगता है कि ये तो भाईव जी पर पढ़ रही होगी चलिए बेटे बहुत बहुत सुब कामना है अपको ठैंक यू सर